लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini कार्यक्रम में एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत स्वागत। आपके साथ मैं हूं ममता चोपड़ा। कहा जाता है कि महिलाएं बहुत मेहनती होती हैं, वो जो भी उन्हें काम दिया जाए ना उसे बहुत ईमानदारी से करती हैं, फिर चाहे परिवार की बात हो या फिर अपनी प्रोफेशनल जिंदगी की बात हो। दोनों के बीच संतुलन बनाना आसान नहीं होता, लेकिन महिलाएं हैं जो कर डालती हैं। और आज की हमारी मेहमान एक ऐसी महिला हैं जिन्होंने परिवार, देश ही नहीं विश्व भर में अपनी मेहनत, अपनी ईमानदारी के बल पर जो डंका बजाया, आज देश नहीं दुनिया भी उन्हें सलाम कर रही है। क्योंकि 202 देशों की जब बावन हजार नर्सेस को चुना गया, उनमें से जो टॉप 10 थी उन्हीं में शामिल है आप एएनएम, जो अंडमान निकोबार में दशकों से काम करती रही हैं और जिन्होंने अंडमान निकोबार की जनजातियों को, उनके संरक्षण को लेकर अपनी जिम्मेदारी को जिस ईमानदारी से निभाया, उससे कई ऐसी जनजातियां हैं जो विलुप्त होने से बच गईं। आपको ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड के टॉप 10 में चुना गया और देश को आप पर गर्व है। आप हैं अंडमान निकोबार की एएनएम Shanti Teresa Lakra. एक नर्स के जीवन को सार्थक साबित किया है एएनएम Shanti Teresa Lakra ने, जिन्हें एस्टर गार्डियन ग्लोबल नर्सिंग पुरस्कार 2023 के लिए विश्व के 202 देशों की बावन हजार नर्सों में से शीर्ष 10 में चयनित किया गया। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ही कार्यरत शांति टेरेसा ने यहाँ की जनजातियों को बचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, विशेषकर विशेष रूप से कमजोर आदिवासी समूह जैसे ओंगी जारवा जनजातीय समूह। पहली ही पोस्टिंग में ओंगी जनजाति के बीच काम करने का मौका मिला। फर्ज के लिए उनकी भाषा सीखी, परंपराएं सीखी, उनका विश्वास जीता। असली चुनौती सुनामी के दौरान आई, जब इन लुप्त प्राय जनजातियों को बचाने के लिए 2 साल तक परिवार और 1 साल के बेटे से दूर जंगल में टेंट में बिना सुविधाओं के रही। स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए जंगलों में कई-कई किलोमीटर चलकर जाना पड़ता था। कोविड के दौरान भी इन जनजातियों को बचाने और टीकाकरण के लिए सुबह 5 बजे से रात 10-11 बजे तक पैदल बोट पर दिन रात काम किया। परिणाम यह है कि कोविड के दौरान इन जनजातियों में से एक भी व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई और आज इन जनजातियों में स्वास्थ्य स्तर, मातृ शिशु दर बहुत बेहतर हुई है। इनके प्रयासों के लिए जहां फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार और Padma Shri का सम्मान इन्होंने हासिल किया, तो वहीं वैश्विक स्तर पर भी सराहना प्राप्त की। एक नर्स के तौर पर आज एक मिसाल हैं एएनएम Shanti Teresa Lakra.
तो आइए करते हैं स्वागत शांति जी का। शांति जी, बहुत बहुत स्वागत है Tejasvini में।
नमस्कार।
और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। मतलब कह सकते हैं कि जो दुनिया भर की नर्सेज हैं उनमें जो सर्वश्रेष्ठ दस हैं उनमें आप शामिल हैं।
Thank you, thank you so much.
आप जब उस मंच पर गई, क्योंकि आपने देश में तो बहुत काम किया है, पूरे देश में आप नर्सिंग ट्रेनिंग्स को लेकर भी आप जाती रहती हैं, लेकिन देश के बाहर का ये आपका पहला दौरा था, वो भी एक ऐसे मंच पर जो आपको सम्मानित कर रहा था।
बिल्कुल।
कैसा था अनुभव आपका लंदन में?
मैंने कभी ये सोचा ही नहीं था। जिस आ, मतलब छोटे से गांव से मैं बिलोंग्स करती हूँ और छोटे से शहर, छोटे से गांव से मैं निकलकर देश में अपनी पहचान बनाते हुए मैं विदेश तक पहुंची हूँ।
हम्म, जी।
ये तो मेरे लिए बहुत बहुत बड़ी और बहुत आश्चर्यजनक बात थी। मैंने कभी ये सोचा ही नहीं था। और जब मुझको बताया गया कि आप ग्लोबल लेवल में टॉप टेन में सेलेक्ट हुई हो, तो सचमुच ये एक्साइटमेंट मैं बता नहीं सकती शब्दों में कि
वाकई आपके पास शब्द नहीं मिल रहे आपको दिखाने के लिए कि कितनी बड़ी भावना आपके लिए।
कि मैं
लेकिन वही बात है कि निस्वार्थ भाव से शांति जी आपने जो काम किया कई साल पहले, आज आपको उसके लिए पुरस्कार मिला है। अ, लेकिन शांति जी, अब हम उस दौर में भी जाना चाहेंगे जब आपने एक नर्स के तौर पे अपने फर्ज को तवज्जो दी और आगे बढ़कर काम किया। जिस वक्त सुनामी आई उससे पहले ही आप, अ, ओंगी जाति के साथ अंडमान निकोबार में काम कर रही थी, तो जब आपने इनके साथ काम शुरू किया कितना मुश्किल था? क्योंकि एक होता है ना एक फर्ज निभाना, लोगों के बीच जाकर उनको ट्रीटमेंट देना, लेकिन यहाँ ओंगी जनजाति के साथ काम करना मुश्किल, क्योंकि आपकी संस्कृति अलग है, भाषा अलग है, वो लोग आपको इतनी जल्दी स्वीकार नहीं करते।
बिल्कुल बिल्कुल, ये एक बहुत बड़ी चैलेंज थी मेरे लिए, लेकिन नामुमकिन नहीं थी। मेरी फर्स्ट पोस्टिंग थी और वो भी ऐसे जनजाति जो अपना बहुत ही कम संख्या है उनका, जो विलुप्त होती वाली जनजाति है, उनका संरक्षण का।
हम्म,
और मेरे पास कोई ज़्यादा अनुभव भी नहीं है, ना ही नर्सिंग का अनुभव, ना ही मैं उनके साथ कभी मिली ऐसा अनुभव।
बिल्कुल।
तो इस ये मेरे लिए बहुत बड़ी चैलेंज थी, लेकिन आ, मैं आ, उसे बहुत ही आसानी से स्वीकार की। जैसे कि मैंने उनके साथ काफ़ी समय उनके साथ बिताना शुरू किया, उनके थोड़ी बहुत उनके बड़े लोगों से मिलना शुरू करे, उनके कल्चर को, उनको संस्कृति को, उनके भाषा को।
पर आपको तो उनकी भाषा भी नहीं आती थी, तो सीखी?
हाँ, बस समय ज़्यादा अगर बिताए उनके साथ और आ, उनके बड़े लोगों से इंटरेक्शन अगर प्यार से करे तो बोलते हैं ना कि बॉडी लैंग्वेज भी बहुत कुछ समझा देती है।
हाँ। <laughs>
<laughs> तो बस वैसे ही आ, उनके साथ ज़्यादा मिलना जुलना, और उनके बड़े लोग बहुत ही हंसमुख और आ, ये आ, मतलब आ, दूसरों को प्यार देने वाली, उनमें वो कोई किसी प्रकार की छल कपट की भावना नहीं, कोई बहुत ही
वैसे ही तो कहा भी जाता है कि जो जनजातीय लोग होते हैं वो बड़े सरल हृदय होते हैं, सहज होते हैं।
बहुत सरल बहुत सरल हृदय के और बहुत ही प्यारे थे। तो उनके साथ समय बिताकर उनसे बातें करके, सबसे बड़ी बात हमारे वहाँ में आदिम जनजाति विकास समिति जो उनकी वेलफेयर वाले हैं, वो एक ऑटोनॉमस बॉडी, एक डिपार्टमेंट है जो उनकी देखभाल करते हैं।
जी।
तो उन लोग भी काफ़ी पहले से जुड़े हुए हैं, तो उन लोग के भी स्टाफ्स रहते थे वहाँ पे, तो उन लोग भी बहुत पहले से ही जानते, तो हम उनसे भी थोड़ी मदद ले लेते थे।
हम्म।
उन सबका बहुत बड़ा योगदान है हमारे साथ काम करने का, क्योंकि हेल्थ स्टाफ मैं अकेली थी, लेकिन बाकी स्टाफ लोगों के सहारे मैं उन उनके पास जाकर उनका प्रॉब्लम क्या है उनको समझना जानना, ये सब बहुत आसान हो गया।
हम्म। चलिए, आप ये जिस तरीके से बता रही हैं लग रहा है कि हाँ बहुत सामान्य तरीके से आपने उनके साथ मेलजोल बढ़ाया और काम हो गया, लेकिन असली चुनौती तब आई जब सुनामी आई, तब हालात कितने मुश्किल थे।
जी हाँ, सुनामी तो जैसे कि हम जानते हैं सिर्फ हमारा अंडमान या हमारा देश ही नहीं, बहुत सारे देशों में इसकी बर्बादी की कहानियाँ लिखी गई।
बिल्कुल।
अंडमान में भी बहुत ज़्यादा इसका इफेक्ट हुआ था और ख़ासकर हमारे निकोबार साइड के जो ट्राइबल्स हैं उनको बहुत ज़्यादा हुआ था। और उस समय हमारे जो ओंगी के सेटलमेंट थी वो भी पूरी की पूरी वॉश आउट हो गई, लेकिन ये गॉड ग्रेस की हम सब तो बच ही गए थे। और लेकिन हम लोगों को मतलब अपना घर बार छोड़ के सब ओंगीस को भी अपना जंगलों में रहना पड़ा, अपने अपने छोटे छोटे घर बना के रहना पड़ा। दो जगह रहते थे ओंगी, साउथ बे और यहाँ। तो वहाँ पर एक फोर्टीन इयर्स की एक लेडी थी, मतलब उनका तो मैरिज जल्दी हो जाता, तो वो अपने प्रेग्नेंट थी और इसी तरह घबराते हुए डर के मारे भागते हुए उन लोग आए तो उनका डिलीवरी हो गया।
हम्म। हम्म।
और इतना छोटा बच्चा, मीन्स एक एक सौ मतलब एक केजी से भी कम बच्चा, और वो ठंडी रात और बिना घर बार को कोई चीज़ नहीं है, उसके बावजूद बच्चे को बचाना ये मुझको बहुत बड़ा एक चैलेंज था।
ओहो।
लेकिन आ, बस वही आग के सहारे, और वहाँ पे कोई कम्युनिकेशन नहीं थी, कुछ नहीं थी कि मैं उसको मतलब, या कोई ट्रांसपोर्टेशन नहीं था कि उनको जल्दी से कहीं शिफ्ट करके बचाया जाए।
और सुनामी के कारण तो वैसे ही हालात बहुत खराब होंगे।
हाँ, बहुत हालत ख़राब थे वहाँ पे।
हम्म।
तो उस वक्त में मैं बस ये आग के सहारे ही बच्चे को, माँ को गर्म करके करके सहारा दे के उनके मदर, कंगारू मदर केयर जो हमारे बच्चों को देते हैं वो सब करके, ऐसा करके मैंने उनको कैसे भी संभाले रखा।
हम्म।
और उसके बाद कुछ दिनों बाद में ट्रांसपोर्टेशन अरेंज, हेलीकॉप्टर सर्विस मैंने डॉक्टर को बोला, वहाँ के डॉक्टर को बोलकर अरेंज किए और एडमिनिस्ट्रेशन ने हेलीकॉप्टर भेजा और उनको हम हेलीकॉप्टर में चढ़ा के हमारे रेफरल हॉस्पिटल भेजे और माँ बेटी दोनों ही बच गए।
हम्म। हम्म। बच गए, हाँ?
बहुत ही काफ़ी दिन उनको हॉस्पिटल में रहना पड़ा, लेकिन बहुत ही अच्छा हेल्दी बेबी होकर वापस आई।
तो वो तो, तो बड़ी हो गई होगी?
बहुत, हाँ, हम उनके नाम सुनामी रखे। कुछ दिनों पहले दो तीन लड़कियां आए ऐसे और उनके फादर के साथ आए और वो बोल रहे हैं कि हम वो मुझको मतलब देख रहे थे कि ये शांति मैडम ही है या और कोई है।
हाँ।
तो फिर उन्होंने वापस जाके अपनी वाइफ से कंफर्म किया कि ऐसी लग रही है शांति मैडम, पता नहीं क्या है। कंफर्म करके उसने आया, अंदर आया, उसकी बेटी को लेकर आया और उसकी बेटी मेरी पाँव छूकर मतलब पाँव छूती। तो मैंने पूछा कि क्या आ, कौन है करके, तो फिर वो बोलता मैडम आप नहीं, आपको नहीं पता होगा कि हम लोग कौन है, लेकिन आप हम लोग के लिए क्या है हम लोग को पता है, ये वही बच्ची है जिसको आपने रात को डिलीवरी कराया था और <laughs> आज ये इतनी बड़ी हो गई है और ये अपना अभी इसके लिए आई हुई है।
अरे
तो हमने देखा कि आप यहाँ बैठी है तो उनको बताना जरूरी समझे।
आपके लिए कितना बड़ा एहसास होगा
मतलब बहुत, मतलब खुशी इतना ज़्यादा अच्छा, इतना खुशी लगा मुझको कि मैं तो मतलब भूल ही गई थी जैसे इतने साल हो गया। और
लेकिन शांति जी देखें तो ऐसे आपने ना जाने कितने लोगों की ज़िंदगी में आप बदलाव लेकर आई होंगी, स्वास्थ्य लेकर आई होंगी और इसके ज़रिए जो खुशी उनको दी है आपने, शायद उसकी गिनती नहीं हो सकती। लेकिन जो वैश्विक पुरस्कार के लिए आपका जब चयन हुआ तो ये एक सलाम है आपके समर्पण को। आपसे बातचीत जारी रखेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। आप देखते रहें Tejasvini.
राजनीति की चाल से
दुनिया के हाल तक,
खेल के मैदान से किसान के खलियान तक,
दिन भर की हर छोटी बड़ी खबर को समेटे,
खबर के हर किरदार को दिखाते हैं हम। DD News का प्राइम टाइम शो, सटीक और भरोसेमंद खबरें, खबर ही नहीं खबर का विश्लेषण भी,
नए तेवर,
नए कलेवर,
नई धार
और नई रफ्तार के साथ
देखिए न्यूज नाइट हर रात आठ बजे सिर्फ DD News पर।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत। आप देख रहे हैं Tejasvini, जिसमें आज हमारे साथ हैं वैश्विक नर्सिंग पुरस्कार के लिए चयनित Shanti Teresa Lakra, जो एक एएनएम है और अंडमान निकोबार में काम करती हैं। शांति जी, आप जिस वक्त सुनामी में आप बचा रही थी सबको, उस वक्त आपने कहा कम्युनिकेशन तो था नहीं, और जाहिर है कि दवाइयाँ और ये सप्लाईज भी आपके पास बहुत लिमिटेड होती होंगी, कैसे लेते थे फिर ये?
एक्चुअली वहाँ पे दवाइयाँ तो आ, मैं जहाँ पे थी वहाँ पे आ, जो एक एक पीएचसी थी वो पीएचसी तो पूरी तरह वॉश आउट हो चुकी थी और बिल्कुल भी मतलब दवाई और कुछ भी नहीं थे। तो और जहाँ वहाँ पर इतना सुनामी के बाद इतने ज़्यादा मतलब फीवर, डायरिया जैसे मतलब बहुत सारे एपिडेमिक हो रही थी, तो उस वक्त किसी को कोई दवाई नहीं, कुछ नहीं।
हम्म।
तो मैंने अपना एक एक मैसेंजर जो अपने लोगों को ढूंढते हुए वहाँ से आया था, तो उसको मैंने बोला कि अगर आप यहाँ से मेडिसिन अगर मुझको ला के दे सकते, तो उन्होंने एक्चुअली मेरे मेरे बेटे को भी एक, मेरा एक साल का बेटा था, मेरे बेटे को भी फीवर मतलब लूज़ मोशन और ऐसा सब शुरू हो गया था, क्योंकि मैंने कभी बच्चे को लेकर मतलब बाहर नहीं गई थी और मेरा बच्चा ब्रेस्ट फीड भी नहीं करता था उस टाइम में, तो बाहर जब गया तो बाहर का पानी, नाले वाले के पानी वानी पिलाए, तो बहुत ही मतलब उनका हालत बहुत ख़राब हो गया था।
जी। हम्म। ओहो।
और उस वक्त आ, मैंने एक सौ रुपये मेरे पास थी, <laughs> वो लेकर मैंने मेरे कज़न को बोली कि अगर यहाँ कहीं दवाई होगा तो जाके देख लो। तो नीचे जाकर देखा तो क्योंकि हम तो बाहर ऊपर पहाड़ी में थे, तो गया जाकर बोल रहा था कि यहाँ तो कुछ भी नहीं है, सबके सब वॉश आउट हो गया है। तो फिर उस उतना में मैं फिर जब उस आदमी को देखी तो मैंने उनसे कहा कि क्या आप नियर पीएचसी से जाके, मतलब जो 16 किलोमीटर दूर है उससे जाके आप कुछ दवा ला सकते हैं?
अच्छा। हम्म।
तो बोला नहीं, वो तो नहीं जा सकते क्योंकि वो भी पूरी तरह रोड वॉश आउट हो गया है, तो वहाँ जाना मुश्किल है।
ओहो।
तो मैंने बोला और कोई रास्ता नहीं है? तो बोला आ, हाँ एक पगडंडी वाली रास्ता है पर काफ़ी दूर है, उसमें जा नहीं सकते। मैंने फिर भी रिक्वेस्ट किया और उसने मान गया। मैंने पूरी मतलब एडल्ट डोज और चिल्ड्रन डोज जितने इमरजेंसी मेडिसिन है सब कुछ मंगा कर लेटर बियरर बना के उनको लिख के दे के वो दूसरे दिन ही मुझको सारा मेडिसिन ला कर दिया।
क्या बात।
और सारे लोगों को मैंने फिर ऐसा हो गया कि मुझको मतलब सबको ही जानने लग गए कि ये मेडिकल स्टाफ है और इनके पास दवा है, चल रहा है।
हाँ जी। <laughs> यानी ये माना जा सकता है कि शांति जी, क्योंकि हम हमेशा सुनते आए हैं कि जो जनजातियां होती हैं वो बहुत जल्दी आधुनिक चिकित्सा को नहीं अपनाती हैं, टेस्ट के लिए नहीं आती हैं, जांच के लिए नहीं आती हैं, दवाइयां बहुत जल्दी नहीं लेती हैं।
<laughs>
तो क्या आपके काम की वजह से उनमें ये विश्वास आ गया कि वो इस चिकित्सा के लिए तैयार हो गए थे?
जी, एक्चुअली अभी तो काफ़ी समय से, मुझसे पहले से भी वहाँ पे बहुत सारे लोगों मेडिकल स्टाफ का, डॉक्टर्स का पोस्टिंग होता था और वहाँ के लोग बड़े शाई होते हैं, उन लोग अपना बीमारी जल्दी नहीं बताते हैं और ख़ासकर जेंट्स के सामने तो बिल्कुल भी लेडीज़ अपना नहीं खोलते।
हम्म।
तो उन लोगों का दवा भी अपने अपना मेडिसिन ज़्यादा, जैसे कि उनका कोई छाल हो, पत्ती हो, और हाँ वैसा वाला यूज़ करते।
हम्म। पारंपरिक चिकित्सा उनकी अपनी।
तो बहुत उनमें से बहुत लोग ऐसे थे कि उन लोग को अगर हम बोले कि आ, नहीं तुमको यहाँ आ, से वहाँ जाना होगा, यहाँ तुम्हारा ट्रीटमेंट नहीं है, तो उन लोग बिल्कुल जाना ही नहीं चाहते थे, बहुत एडमेंट हो जाते थे, नहीं हम लोगों को जो भी है तो यहीं करना है, ऐसे बहुत सा ना हुआ। तो मुझको लाइन ऑफ मैनेजमेंट वायरलेस खाली थी, वायरलेस से बहुत बार मैंने डॉक्टर से बात करके अपना लेवल से बाहर वाले लोग को वैसा मतलब लाइन ऑफ मैनेजमेंट लेके ये सब करके उनको समझाना पड़ा काफ़ी उनका आ, कि क्या इसमें फ़ायदा है और क्या नुकसान है। आ, तुम लोग अगर नहीं जाओगे तो क्या हो सकता है। और उनको बहुत सारा मतलब ट्रीटमेंट कॉन्सेप्ट स्केच और साइन स्केच जो लैंग्वेज है उससे बना बना के दिखाना पड़ता था, बहुत कुछ।
अच्छा।
हाँ, और उनका विश्वास जीत के उनको मतलब इंटरपर्सनल रिलेशन बना के उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा सुनाए।
लेकिन शांति जी, हमने ये सुना है कि आप दो साल तक उनके बीच में रही।
जी हाँ।
दो साल एक लंबा वक्त होता है, और आपने बताया आपका एक साल का बेटा भी था उस वक्त पे, तो व्यक्तिगत स्तर पर भी आपको काफी सेक्रीफाइस करना पड़ा।
जी। जी हाँ, एक्चुअली सब कुछ वॉश आउट हो गया था और उन लोग जंगल में ही थे, उनको अपना तरीके से घर बना के जंगल में ही रहना पड़ा। तो मुझको भी उनको देख मतलब कवरेज देने के लिए जंगल के पास ही एक मतलब टेंट बना के उस टेंट में मैं रही दो साल।
दो साल रही आप टेंट में।
हाँ, जहाँ पे कोई तरह की कोई सुविधा नहीं थी। और इस बीच में लेकिन मेरे मुझको बहुत ही प्रॉब्लम हुआ। मेरा बच्चा एक जो बहुत ही एक साल का ही था, छोटा बच्चा था, और उसको मैं मतलब देख नहीं पाई क्योंकि मुझको काफ़ी दूर जाना पड़ता था उनको कवरेज देने के लिए, फिर आना। ऐसे में बच्चा बहुत ही मालनरिश्ड हो गया था और ऐसा हालत था कि मतलब उनके बच्चे और मेरे बच्चे में कोई डिफ्रेंशिएट कर ही नहीं पाती थी, ऐसा हालत। और बच्चे का बहुत ही बुरा हाल था। तो आ, मेरे इन-लॉज उस वक्त आए, क्योंकि मैंने सुनामी होने के बाद सब कोई अपना कुछ इतने बड़े हादसे के बाद सब अपने परिवार से मिलने जाएंगे, लेकिन मुझको ऐसा मौका ही नहीं मिला कि मैं वापस अपने माँ-बाप से मिलूँ या मेरे भाई बहन से मिलूँ, या मेरे हस्बैंड भी दूसरे आइलैंड में थे, वो भी नहीं थे मेरे साथ।
अच्छा,
दवाई लेकर रात रात भर हर एक टेंट टेंट में जाकर दवाई देना पड़ता था, वो सब भी करी मैंने।
अच्छा,
मतलब ज़्यादा कुछ तो नहीं किया, लेकिन जो भी किया उस समय अपने बच्चे को भी फिक्र नहीं करी, अपनी फिक्र नहीं करी, अपने पेरेंट्स को फिक्र नहीं करके जो निस्वार्थ भाव से काम करी, शायद उसी का ही मुझको आज इतना बड़ा मतलब ये दे रहे हैं, मिला है।
परिणाम मिला है आपको। जी, तो शांति जी, कोविड के दौरान भी तो चुनौतियां बहुत आई होंगी?
कोविड के दौरान एक्चुअली हम लोगों ने उन ट्राइबल्स को इतनी ज़्यादा सेंसिटाइज किए थे, उनके कोविड के बारे में बताए थे। मतलब वहाँ के फील्ड स्टाफ का भी बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि वहाँ पे तो जा भी नहीं सकते थे, सबका ऐसा प्रोटोकॉल तो था कि उनसे मिल नहीं सकते, फिर भी उनको हम लोग वहाँ जो स्टाफ है उन लोग का उनको फोटो दिखा के या फिर मोबाइल में बता के, या ऐसा हम लोग हॉस्पिटल में जो थे उनको भी हम लोग बहुत अच्छी तरीक़ा से बताए कि ये बहुत ही भयानक बीमारी है।
ओह, क्योंकि अमूमन हमने ये देखा है और सुना है और पढ़ा भी है कि जितनी जनजातियां हैं वो ऐसी महामारियों के दौरान ही विलुप्त हो गई, पूरी पूरी जनजातियां खत्म हो गई।
हाँ। हाँ हाँ, तो जी बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी और हम लोगों ने ये जिम्मेदारी बहुत अच्छी तरीक़ा से निभाए, क्योंकि हम उन जनजातियों को इतनी अच्छी इम्यूनाइजेशन के बारे में भी हमने बताया था कि उन लोगों ने उसे पूरी तरह एक्सेप्ट किया।
तो ये इम्यूनाइजेशन करना, ये करना, ये आप लोगों के लिए बड़ी जिम्मेदारी रही होगी।
और जब कोई तरह का ट्रांसपोर्ट सुविधा नहीं थी, कुछ नहीं थी, उस वक्त हमारे एडमिनिस्ट्रेशन ने इस पर बहुत अच्छा मतलब उन ये उनके लिए स्पेशली हेलीकॉप्टर जहाँ दूर दूर है उन, क्योंकि हमारा शॉम्पेन ट्राइब सब बहुत काफ़ी दूर है, वहाँ पर स्पेशल हेलीकॉप्टर सर्विस अरेंज करके उनके लिए वैक्सीनेशन के लिए हमें भेजा। और जितने जारवाज एरिया हो या ओंगीज एरिया हो, सारे जगह पे हमने गए। और इतना बहुत ही बड़ा चैलेंज था क्योंकि उस वक्त वहाँ पर समुंदर, इन लोग काफ़ी अंदर चले गए हुए थे, कोस्टल एरिया में कुछ लोग और कुछ लोग बहुत जंगल के बीच चले गए थे, क्योंकि उन लोग अगर हम बताए थे कि अगर आप यहाँ रहेंगे तो आप भी अफेक्ट हो जाएंगे, तो उसका इम्पैक्ट इतना अच्छा था कि उन लोग काफ़ी अंदर चले गए थे।
ओह अच्छा।
लेकिन हमें इम्यूनाइजेशन के लिए उनको ढूंढना बहुत मुश्किल था, <laughs> काफ़ी दूर दूर जाना पड़ा।
जी।
और ऐसा हुआ कि हम लोग चार पाँच घंटे हम छोटी मोटर बोट में जाकर उनको इम्यूनाइजेशन के लिए गए और इतना इतने बड़ी बड़ी वेव्स थी, इतना ज़्यादा मतलब ये था कि हम लोग ऐसा लग रहा था एक टाइम कि हम वापस शायद ना पहुँचे घर। सुबह हम पाँच बजे निकलते थे, रात दस ग्यारह बजे हम घर में पहुँचते थे, लेकिन हम उनको एक एक जन को ढूंढकर उनको इम्यूनाइज करें और पूरा हंड्रेड परसेंट इम्यूनाइजेशन हमने कवर किया। और कोई भी इस दौरान हमारे कोई भी एक भी ट्राइबल हम हम लॉस्ट नहीं होने दिए।
वाकई बहुत सराहनीय काम है आप सबके लिए। आपने जैसे बोला ना, आप जगह-जगह जा रही थी, आपने बहुत काम किया इन जनजातियों के लिए, तो ये तस्वीर कितनी बदली? क्योंकि हमने सुना है कि पहले तो तिहत्तर ही थे इस ओंगी ट्राइब की, अगर एक ट्राइब की बात करते हैं, और अब तो फिर बाद में उनका आंकड़ा काफी बढ़ गया, तो कितनी तस्वीर बदली इन जनजातियों के संरक्षण को लेकर?
जी। हम्म, बढ़ गया। जी हाँ, बहुत ज़्यादा, क्योंकि जब हम वहाँ थे तो उस समय भी इनका इन लोग कभी भी मतलब डिलीवरी कराना नहीं चाह, मतलब हॉस्पिटल जाना नहीं चाहते थे।
अच्छा।
उन लोग सिर्फ होम डिलीवरी पे ही अपना, अगर आज भी जैसे जारवा ट्राइब में है वो सब बाकी ट्राइब में भी उन लोग भले कुछ भी बीमारी के लिए अगर चले भी जाते हैं हॉस्पिटल, लेकिन अगर उनका डिलीवरी का टाइम आता है तो वो वापस जंगल जाना चाहते हैं, क्योंकि वो अपने लोगों के बीच में ही अपने लोगों के तरीके से ही डिलीवरी कराने की प्रथा उनमें है।
हम्म। हम्म।
तो ओंगीज भी ऐसे ही थे, बहुत उन लोग कभी भी मतलब इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी के लिए नहीं आते थे और उनका बेबी भी बहुत मतलब लो बर्थ वेट होता था, बिलो टू के जी बेबीज।
अच्छा, ओहो।
हाँ, क्योंकि उन लोग वैसे ही मतलब घर में कराना है और उन लोग उस टाइम में ज़्यादा खाना नहीं खाते थे, क्योंकि उन लोग अपना ट्रेडिशन उनका मानना था ऐसा कि अपना आसानी से हो जाए।
अच्छा। जो अपने, हाँ, जो अपने तौर तरीके हैं।
हाँ, उस तो लेकिन अभी ये स्थिति ऐसी है कि अभी उनका हंड्रेड परसेंट इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होती है और हम लोग उनका एक्सपेक्टेड डेट तो हमें पता नहीं होती, लेकिन फिर भी हम लोग उनको मतलब अल्ट्रासाउंड के ज़रिए हम पता करके एक 10-15 दिन या पहले ही उनको हम लोग लाके रख लेते हैं वहाँ पे हॉस्पिटल में।
हम्म। अच्छा।
फिर उनका डिलीवरी मतलब इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी ही कराते हैं। और अभी बच्चे का वेट गेन होने लगा, बच्चे 2.5 नॉर्मल वेट से ज़्यादा भी हो रहे हैं। ऐसे बहुत सारा मतलब बदलाव तो बहुत कुछ आया है अभी।
अच्छा। जी, मतलब आप लोगों की जो आपने जो मेहनत की और आपके जैसे एएनएम्स ने जो मेहनत की है उसके परिणाम सामने आ रहे हैं।
<laughs> जी हाँ, अभी परिणाम से बहुत हाँ।
लेकिन अभी जैसे पोर्ट ब्लेयर में आप पोस्टेड हैं अभी, और पोर्ट ब्लेयर में आप उस सेक्शन में, उस अस्पताल में हैं जहां पर इन वल्नरेबल ट्राइब्स को ही रखा जाता है।
जी हाँ। यस यस मैम।
तो कौन-कौन सी ट्राइब्स हैं जो वहां आती हैं और किस तरीके की बीमारियां अब आपको लगता है कि सामान्य होती हैं उनके बीच में, तो अब उस तरीके से देखें तो आपके लिए चुनौती कितनी कम हुई है?
हाँ। <laughs> एक्चुअली पहले जब हमारे वहाँ पे रेफरल हॉस्पिटल में जाते तो थे, सारे ट्राइब्स को वहाँ रेफ़र किया जाता था, पर मैंने नोटिस किया लेडीज़ खासकर ओंगी उन लोग बताते नहीं थे। वहाँ पे राउंड द क्लॉक जनजाति सेवक लोग मेल पर्सन्स रहते थे और उन लोग टेक्निकल पर्सन नहीं थे, बस उन लोग उनको ले जाना लाना वैसे ही करते थे। तो मैंने नोटिस किया कि जो भी पेशेंट भेजती वैसे ही वापस भी आ जाता, उन लोग अच्छी तरह से अपना एक्सप्लेन नहीं कर पाते, बता नहीं पाते थे, लैंग्वेज प्रॉब्लम था, सब कुछ था।
हम्म।
तो वैसे में उनका कुछ अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता था। तो फिर मैंने जब मेरी ट्रांसफ़र हुई तो मैंने ये प्रॉब्लम बताया और आदिम जनजाति वाले लोग ने इसे अच्छी तरह समझे और उन्होंने भी डिमांड किया कि ठीक है, यहाँ कोई टेक्निकल पर्सन हो, कोई थोड़ा उनका भाषा जानता हो, समझता हो, उनको समझता हो, ऐसा लोग को डालना चाहिए तो वो मदद होगा।
बिल्कुल।
तो वैसे में मुझको वहाँ पे पोस्टिंग हुआ रेफरल हॉस्पिटल में और वहाँ पे मैं अभी सारे ट्राइब जितने मतलब प्रिमिटिव, अभी तो उनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइब्स बोलते हैं, तो उसमें है जारवा, ओंगी, शॉम्पेन, अंडमानीस और सेंटिनलिस तो खैर हम लोग अप्रोच नहीं करते, उन लोग आए नहीं अभी हमारा।
वल्नरेबल ट्राइब्स बोलते हैं।
चार ट्राइब्स हम वहाँ पे आते हैं और उन सबको मैं सारे मतलब उनका प्रॉब्लम डॉक्टर्स को बताती हूँ, उनका जितना जो भी ज़रूरत हो चाहे <laughs> उनको।
हम्म। मतलब एक तरीके से देखें तो आपके जैसे जो एएनएम्स हैं वो अब हमारी स्वास्थ्य व्यवस्था के लिए एक एसेट की तरह हैं, क्योंकि आप लोगों का काम और आप लोगों की समझ और अनुभव सब बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन आप जिस मुकाम पर आज खड़ी हैं, हमारे देश की जितनी एएनएम्स हैं उन सब के लिए आज आप एक प्रेरणा स्रोत हैं, हमारे स्वास्थ्य व्यवस्था का स्तंभ हैं आप लोग। लेकिन आप आज इस मुकाम पर हैं, जाहिर है कि इसमें आपके परिवार के सहयोग के बिना ये संभव ही नहीं था ना, तो परिवार में किस किस ने आपका साथ दिया?
बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल। आ, जैसे कि मैंने बताया कि जब मैं वहाँ पे इतने टेंट में रहने इतने साल रही, तो वहाँ पे मुझको मेरे परिवार ने साथ दिया, नहीं तो मैं अकेली लेडी ओपन टेंट में और दूसरे लोगों के साथ में रहना, वो भी अलाउ नहीं करेंगे, क्योंकि बोल सकते थे कि तुम अलग से जाके अपना कहीं रहो या कुछ करो। तब मैं उतना अच्छा उनको कवरेज नहीं दे सकती थी, क्योंकि उन लोग इतने अंदर थे, उनकी जंगल के अंदर में जाना। मेरे हस्बैंड ने मुझको हमेशा, मेरा हस्बैंड का बहुत ही ज़्यादा साथ था। कभी-कभी मैं पीछे हटने से भी वो मुझको प्रमोट करते रहे कि नहीं तुमको ये करना है, तुमको जाना है। बाद में जब मेरे बच्चे की बात आई, बच्चे को देखना हुआ, तब मेरे इन-लॉज आए, जैसे मैं मतलब ढूंढते हुए हमें आए, आकर मेरे बच्चे का हालत देखा बहुत ख़राब था, तो उन लोग लेकर चले गए छोटे बच्चे को, एक साल का बच्चा को। फिर मुझको अपने से अलग करना पड़ा और मैं दो साल तक पूरा जा नहीं पाई। जब बच्चा माँ को पहचानने का टाइम था तो मेरी ननद नंदोई को ही वो माँ बाप मतलब मम्मी पापा बोलना शुरू करा, क्योंकि मैं तो थी नहीं।
हम्म, जी। ओहो,
अभी भी मतलब उनका उतना अटैचमेंट नहीं है, क्योंकि उन लोग से ही ज़्यादा अटैच हो गया और उन लोग इतना बहुत ही प्यार से, बहुत ही उससे पाल।
अटैच मतलब आपके अपने बच्चे को आपने उसकी बेहतरी के लिए अपने इन-लॉज के पास भेजा, लेकिन ये कहना चाहिए कि बहुत सारी जनजातियों के बच्चों को आपने जीवन दिया है। शांति जी, सेक्रीफाइस आपका कम नहीं है, लेकिन आपने जो कर दिखाया है वो आज सबको प्रेरणा दे रहा है। और जाहिर है कि आपके परिवार का सहयोग बहुत रहा। लेकिन यहाँ पर क्योंकि बहुत सारे युवा भी ऐसे, हमारे देश की तो नर्सेज दुनिया में फेमस हैं, ऐसे में जो युवा अब नर्सिंग प्रोफेशन की तरफ बढ़ना चाहते हैं, आप उन्हें कोई मंत्र देना चाहेंगे, उन्हें कोई सीख देना चाहेंगे? आपको तो बहुत दशकों का अनुभव है।
आज की युवाओं से मैं यही कहूँगी कि वे ज़्यादा से ज़्यादा नर्सिंग प्रोफेशन को ज्वाइन करें और हमारे देश में जो नर्सिंग की क्राइसिस, नर्सिंग प्रोफेशन की क्राइसिस है, उस पर भी अपना योगदान दे। और ये एक बहुत ही नोबल सर्विस है, इसीलिए हमें सिर्फ अपनी जॉब सेटिस्फैक्शन ही नहीं बल्कि सेल्फ सेटिस्फैक्शन भी मिलती है, तो हम अपने इस नर्सिंग प्रोफेशन को और भी ऊंचाइयों तक भी ले जा सकते हैं। इसके लिए हम सभी बच्चों से यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि वे ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रोफेशन में अपना योगदान दें।
यानी बहुत कुछ है जो नर्सिंग प्रोफेशन दे सकता है, खुद को भी, लोगों को भी, समाज को भी और देश को भी। ऐसे में शांति जी, क्योंकि आपके लिए अब कहना चाहिए कि पुरस्कार गौण हो चुके हैं, फ्लोरेंस नाइटिंगेल, Padma Shri और उसके बाद वैश्विक स्तर पर ये सराहना जो आपको मिली है, हम ये ज़रूर उम्मीद करते हैं कि जिस तरह आप इतने सालों से अपना फ़र्ज़ निभाती आई हैं, आने वाली बहुत सी पीढ़ियों को आप यूं ही प्रेरित करती रहेंगी। लेकिन फ़िलहाल बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ये तमाम अनुभव साझा करने के लिए।
Thank you, thank you so much.
तो ये थे हमारे साथ Shanti Teresa Lakra, एक ऐसी एएनएम जो आज दुनिया के सामने एक मिसाल बनकर उभरी हैं।
आज के इस Tejasvini कार्यक्रम में बस इतना ही, लेकिन आप अपने सुझाव अपने ईमेल्स के माध्यम से हमें जरूर भेजिए। हमारा ईमेल आईडी जानते हैं ना, Tejaswini dot D D news at Gmail dot com. तो आपके संदेशों का, आपकी ईमेल्स का रहेगा हमें इंतजार। फिलहाल हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
Tejasvini, Tejasvini.